Hello hey guys, this is your Nishant. और यार जैसा कि आप देख पा रहे हो कि ipu ने अपना चॉइस फिलिंग जो है ये ओपन कर दिया। तो चलो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताता हूँ कि क्या चॉइसेस होनी चाहिए हमारी और किस ऑर्डर में होनी चाहिए, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो यार देखो, जैसे यहाँ से आप इंस्टीट्यूट टाइप सेलेक्ट कर सकते हो। तो गवर्नमेंट एडेड अगर आप देखो तो U S I C T है। तो यार सबसे पहले इस साल U S I C T ने दो तीन कोर्सेज लॉन्च किए, जैसे artificial intelligence and data science, artificial intelligence and machine learning. उसके अलावा जैसे I T तो इनका डुअल डिग्री, ये सब पहले के ही कोर्सेज हैं। तो यार सबसे ऊपर हमारी प्रेफरेंस होनी चाहिए चाहिए U S I C T. But यार आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि U S I C T A I C T approved college नहीं है, तो बहुत बच्चे इसको प्रेफर नहीं भी करते हैं। बट इसकी फ़ीस कम है और ये गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है, तो इसलिए आ, मैं सबसे ऊपर इसको रखूँगा। तो जैसे कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग मेरी फ़र्स्ट प्रेफरेंस होगी, उसके बाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो ब्रांच है ये मेरी सेकंड प्रेफरेंस होगी। फिर यार एक बात जैसे है कि ये जो है ये नए कैंपस में है इसके, बट यार artificial intelligence and data science को आप रखना प्रेफरेंस में, बट अभी आ, मैं रिकमेंड नहीं करूँगा इसको। तो इसके बाद अब हम आते हैं प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में। तो यहाँ पे आने के बाद आपको बहुत सारे कॉलेजेस के ऑप्शन दिख रहे होंगे। तो अब हम इसमें सबसे पहले सबसे जो हमारी फर्स्ट प्रेफरेंस रहेगी ये रहेगी महाराज, ये रहेगा महाराजा अग्रसेन, ठीक है। तो MAIT हम आ, वो करते हैं, MAIT में प्रेफरेंस फिल करते हैं। तो देखो computer science and engineering first shift, ये आ, इसको हम डालेंगे थर्ड पे। उसके बाद यार हम IT को फर्स्ट शिफ्ट को ज़्यादा प्रेफर करेंगे, फिर सी एस सेकंड शिफ्ट, उसके बाद आई I T E और एक सेकेंड सी एस ई को ज़्यादा, sorry C S and techno computer science and technology को यार ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगी I T E से। तो ये आप इस हिसाब से देख लेना। और इसको एक एक्चुअली मैं दो तीन प्लेसेस और ऊपर कर देता हूँ। Computer science engineering first shift के बाद यार इसका कंप्यूटर साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो है इसको आप इसको आप यहाँ पे फोर्थ प्रेफरेंस पे डालना। फिर उसके बाद IT first shift, फिर I T E second first shift का ही, और उसके बाद ये जो है computer science and engineering second shift. उसके बाद यार इन्होंने महाराजा अग्रसेन में भी artificial intelligence and data science and artificial intelligence and machine learning को इंट्रोड्यूस किया है। एक्चुअली इन्होंने मोस्ट ऑफ the colleges में इंट्रोड्यूस किया है, तो लेकिन अभी मैं आपको ये नहीं कहूँ, uh, अभी जो है प्रेफरेंस मैं इस हिसाब से डालता हूँ ताकि जो भी पुराने ब्रांचेज हैं उनमें उनकी प्लेसमेंट अच्छी गई है, तो मैं उस हिसाब से जो प्रेफरेंस है ये डाल देता हूँ एक सेकेंड। अब इसके बाद हमारी चॉइस होनी चाहिए भारतीय विद्यापीठ या भगवान परशुराम। इसमें यार आप या महाराजा सूरजमल, इन तीन कॉलेजेस में आपके घर के नज़दीक जो हो उसके हिसाब से आप भरना, क्योंकि महाराजा अग्रसेन ज़्यादा बेटर कॉलेज है। उसके बाद इन तीनों कॉलेज को आप इक्वली प्रेफर कर सकते हो, चाहे वो भगवान परशुराम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी हो या भारतीय विद्यापीठ कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग हो या आपका महाराजा सूरजमल हो। और यार आ, उसके बाद आप इस गुरु तेग बहादुर को भी आप प्रेफर कर सकते हो, बट यार ये ना सिख माइनॉरिटी इंस्टीट्यूट है तो इसमें सीटें कम हैं मतलब जनरल कैंडिडेट्स के लिए, लेकिन आपको मैं प्रेफरेंस हिसाब से भर के दिखा देता हूँ। तो अब हम भगवान परशुराम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी पे जैसे जाते हैं तो इसकी यार कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग हमने ऐड की, फिर हमने इसकी आईटी को ऐड किया, फिर भारतीय विद्यापीठ हम गए, फिर हमने इसकी computer science first shift, IT first shift को ऐड कर दिया। अभी हम यार इसमें आईसी ब्रांच या इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच नहीं डाले, पहले हम टॉप कॉलेजेस के कंप्यूटर साइंस को और आईटी ब्रांच को फिल कर लेते हैं। यार अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं इसमें यही प्रेफर करता कि जो भी कॉलेज है उसका फर्स्ट शिफ्ट कंप्यूटर साइंस को मैं ज़्यादा प्रेफरेंस दूंगा, उसके बाद मैं आईटी फर्स्ट शिफ्ट को ज़्यादा प्रेफरेंस दूंगा second computer science second shift के कंपैरिजन में। उसके बाद हम आते हैं MSIT पे, महाराजा सूरजमल पे। तो यार महाराजा सूरजमल में भी जैसे दो शिफ्ट चल रहा है आप देखोगे तो कंप्यूटर साइंस फिर आईटी फर्स्ट शिफ्ट, अब हमारे पास बचा computer science second shift and IT second shift. उसके बाद हम प्रेफर करेंगे यार गुरु तेग बहादुर को। तो यार अब गुरु तेग बहादुर में computer science first shift, IT first shift, उसके बाद information technology and computer science, तो computer science second shift and IT second shift. अभी यार इस कॉलेजेस में भी हम artificial intelligence and data science को बाद में प्रेफर करेंगे, ठीक है। अब हमारे पास बचा जो टॉप कॉलेजेस हैं उनमें हमने सब, हाँ एक और यार अखिलेश दास गुप्ता जो कॉलेज है जिसे हम एन आई ई सी भी कहते हैं, तो यार ये कॉलेज भी अच्छा है, आप इसको भी प्रेफर कर सकते हो। तो इसमें अगर हम आते हैं तो कंप्यूटर साइंस फर्स्ट शिफ्ट, फिर IT first shift, computer science second shift and IT second shift. उसके बाद यार एक इसमें देखो जिन बच्चों को देखो अब इसमें क्या है, ये एक मिनट चेक कर लेते हैं। ओके, तो यार एक अब मैं इसके बाद जो मेरी प्रेफरेंस होगी वो एच एम आर के बारे में होगी, H M R I T M. तो यार देखो इस कॉलेज में बहुत बच्चे जाना भी चाहते हैं और बहुत नहीं भी जाना चाहते हैं। तो यार जो दिल्ली के आउटस्कर्ट्स में रहते हैं, रोहतक और इन एरियाज़ में या जो दिल्ली के बख्तावरपुर बख्तावरपुर टाइप एरियाज़ में जो रहते हैं तो यार वो बच्चे एच एम आर को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। बट यार मैं आपको बता दूं, अगर आप नॉर्थ सेंट्रल दिल्ली के आसपास रहते हो तो यार आ, मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा एच एम आर फिल करने के लिए, क्योंकि एच एम आर काफ़ी ज़्यादा आउटस्कर्ट्स में है और गांव टाइप एरिया में है। मैंने H M R personally visit किया हुआ है, तो इसलिए मुझे आइडिया है कि एच एम आर कैसा कॉलेज है। प्रोफेसर्स इनके बहुत अच्छे हैं, बट यही है कि आपको आ, मतलब इस कॉलेज के पास लोकेशन डिसएडवांटेज है और आप वहाँ पे कोई डायरेक्ट मेट्रो नहीं है, कोई डायरेक्ट रूट नहीं है, तो आपको आने जाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। अगर आप इस कॉलेज को भर रहे हो तो आप देख के और सोच समझ के भरना, ठीक है। तो अब हम इसकी कंप्यूटर साइंस फर्स्ट शिफ्ट को डालते हैं, फिर आईटी फर्स्ट शिफ्ट। अब यार जो सेकंड शिफ्ट में जाना चाहते हैं कंप्यूटर साइंस के, वो यार जा सकते हैं, बट मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप कंप्यूटर साइंस सेकंड शिफ्ट इसका चूज़ करो। तो ये अब हमारे कुछ चॉइसेस हैं। अब हम इसके बाद आते हैं, और हाँ, जो बच्चे नोएडा के आसपास में रहते हैं तो उनके लिए यार मैं आपको बता दूं कि अगर आपको टॉप चार पांच कॉलेजेस नहीं मिलते, जैसे महाराजा अग्रसेन, सूरजमल, भगवान परशुराम, भारतीय विद्यापीठ और GTBIT, अगर आपको नहीं मिलता तो आप यार, और USICT भी अगर आपको नहीं मिलता, तब आप यार दिल्ली टेक्निकल कैंपस को आप प्रेफर कर सकते हो। तो दिल्ली टेक्निकल कैंपस का कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग अभी हम प्रेफर करेंगे। फिर उसके बाद यार जेम्स आता है, तो जेम्स में भी हम सिर्फ कंप्यूटर साइंस में जाएंगे। और एक सेकंड मैं चेक कर रहा हूँ, ट्रिनिटी भी यार अच्छा कॉलेज है, ये भी नॉलेज पार्क में ही लोकेटेड है नोएडा में, तो ग्रेटर नोएडा में, तो यार आप इसको भी प्रेफर कर सकते हो। और एक कॉलेज और है GNIT, Greater Noida Institute of Technology, तो हमने ये प्रेफर कर दिया है। अभी तक यार आप देखोगे तो हमने हर एक कॉलेजेस के कंप्यूटर साइंस एंड आईटी को प्रेफरेंस दे रखी है, ठीक है। अब इसमें यार सबकी पर्सनल चॉइस हो सकती है। अगर सिर्फ मुझे कंप्यूटर साइंस पढ़ना है तो ये हमारा ऑर्डर रह, रहना चाहिए, और मतलब सी एस और I T related, C S और आई टी अगर हमें चाहिए तब हमारे हमारी ये प्रेफरेंस रहनी चाहिए। मैं आपको एक बार एंड में पूरी प्रेफरेंस दिखा दूंगा। और यार इसका जो पीडीएफ है ना, मैं स्क्रीनशॉट लेके या इसकी एक पीडीएफ बना के वो भी मैं आपको डाल दूंगा। अब यार अब हम आते हैं महाराजा अगेन महाराजा अग्रसेन और USICT पे। तो एक सेकेंड, तो यार अब अपने पास यूनिवर्सिटी USICT में कोई चॉइसेस नहीं बची, ठीक है।
अब यार हम आते हैं महाराजा अग्रसेन पे। तो यार अब मैं आपको महाराजा अग्रसेन में देखो, अब इसमें भी मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि जो ईसी लेना चाहते हैं वो ईसी को ज़्यादा प्रेफर करना as compare to artificial intelligence and data science से and artificial intelligence and machine learning से, क्योंकि यार ये एक तरीके से है तो सी एस का ही छोटा भाई, लेकिन अगर आप कंप्यूटर साइंस के साथ अगर इसको लेते हो, जैसे computer science with specialization in artificial intelligence and data science रहता तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता। लेकिन अगर ये सिर्फ अगर सिर्फ ये इंडिविजुअल ब्रांच है जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है हमें, तो यार इसमें आप कंप्यूटर साइंस की चीज़ें बहुत कम पढ़ोगे तो कंपनीज उन स्टूडेंट्स को कम प्रेफर करेंगी एज़ कंपेयर टू जिनके पास इलेक्ट्रॉनिक्स से रहेगा। तो उसके बाद महाराजा अग्रसेन के बाद फिर हम भगवान परशुराम पे भी जाके इसका इलेक्ट्रॉनिक्स ले लेते हैं, फिर भारतीय विद्यापीठ का ईसी, फिर इसके बाद हम आते हैं MSIT Surajmal के इलेक्ट्रॉनिक्स पे, और इसका सेकंड शिफ्ट भी हम डाल देंगे, ठीक है। अब हमारा अब हमारी प्रेफरेंस रहेगी, अब हम डालेंगे एक सेकंड GTBIT इसका इलेक्ट्रॉनिक्स, और अखिलेश दास गुप्ता का भी आप इसी ले सकते हो, ठीक है। तो फर्स्ट अब यार अब हम अगेन महाराजा अग्रसेन के अब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भरेंगे। तो महाराजा अग्रसेन का artificial intelligence and machine learning and artificial intelligence and data science. उसके बाद हम अगेन सूरजमल में आते हैं, इसमें इन्होंने नहीं दे रखा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, तो कोई नहीं। अब हम भगवान परशुराम पे आते हैं, इसमें भी नहीं दे रखा है इन्होंने, भारतीय विद्यापीठ में भी नहीं है, ठीक है। तो अब अखिलेश दास गुप्ता में हम जाके एक सेकेंड, हाँ अब आप गुरु तेग बहादुर भर देना, ठीक है। तो ए I and M L ज़्यादा प्रेफर करना है ए ए I D S से। उसके बाद अखिलेश दास गुप्ता आते हैं हम। तो यार अब हमने इस अब हमने ये सारी प्रेफरेंस डाल दी है, तो अब आप इसमें देख सकते हो कि आपको क्या अलॉट होता है, ठीक है। मैंने यार अपने हिसाब से आ, सारे वो डाल रखे हैं।
अब यार अब हम इस कॉलेज में भी यू एस आई टी, ये जो है U S A R university school of automation and robotics, इस, इसके ए I am L को ले लेंगे और फिर ए I D S को, ठीक है। अब हम एक बार क्रॉस वेरीफाई कर लेते हैं कि हमने क्या-क्या फुल, क्या-क्या फिल किया है और क्या-क्या लीव किया है, हमें नहीं चाहिए। तो यार दिल्ली टेक्निकल कैंपस में भी ये जो कॉलेज है, मैंने कहा कि जो बच-, जिन बच्चों को महाराजा अग्रसेन और ये टॉप चार पांच कॉलेज नहीं मिलते हैं वो दिल्ली टेक्निकल कैंपस को भी प्रेफर कर सकते हैं, क्योंकि ये भी एक अच्छा कॉलेज है। तो यार अब हमने एक तरीके से क्रॉस वेरीफाई कर लिया, हमें जितने भी वो जितने भी हमें भरने थे, जो जो टॉप चॉइसेस थे। तो अभी हम सेव कर लेते हैं कि क्या क्या हमने भरे हैं। हमने टोटल पैंतालीस चॉइस भरे हैं। तो यार इस पैंतालीस चॉइस में आप देखोगे तो इसको एक सेकेंड में प्रिंट भी ले लेता हूँ एक। तो यार जैसे यहाँ पे इसको हम अगर आगे कर देते हैं, इसको हम थर्टी सिक्स के साथ रिप्लेस कर देते हैं। आप यहाँ से देखो थर्टी सिक्स के साथ, और इस वाले को अब हमें कह रहा है थर्टी एट पे रिप्लेस करने के लिए, कर देते हैं हम। पता नहीं गाइस कुछ इशू है इनके साथ, तो एक सेकेंड।
तो अब आप क्रॉस वेरीफाई कर लेना। आ, मुझे सिर्फ कंप्यूटर साइंस एंड IT भरना था, जिस भी स्टूडेंट का है ये, तो उसको सिर्फ C S and I T देनी थी, इसलिए मैंने इन प्रेफरेंस में सी एस एंड I T को रखा है। तो यार आप देखो कि सबसे ऊपर मैंने यूनिवर्सिटी कैंपस को डाला है, यू एस आई सी टी को, सी, इसका कंप्यूटर साइंस हमने रैंक वन पे डाला है, फिर इसकी I T को हमने रैंक टू पे, फिर हमने महाराजा अग्रसेन के शिफ्ट वन, फिर computer science and technology Maharaja Agrasen, उसके बाद फिर महाराजा अग्रसेन के I T shift one को हमने पाँचवें नंबर पे रखा है, फिर सिक्स्थ पे हमने महाराजा अग्रसेन के ही I T को रखा है, फिर हमने उसके बाद महाराजा अग्रसेन के कंप्यूटर साइंस को प्रेफर किया है, और फिर भगवान परशुराम को हमने प्रेफर किया। मैंने आपको बता, एक बात मैंने आपको बताई थी कि भगवान परशुराम, भारतीय विद्यापीठ, महाराजा सूरजमल, इन तीनों कॉलेज में जो आपके नज़दीक हो आप उसको प्रेफर करना महाराजा अग्रसेन और यू एस आई सी टी के बाद। और उसके बाद गुरु तेग बहादुर, फिर अखिलेश दास गुप्ता, और फिर एच एम आर, फिर दिल्ली टेक्निकल कैंपस, फिर जेम्स, फिर त्रिनीति, फिर ग्रेटर नोएडा इंस्टीट्यूट, और उस तो ये हमारी प्रेफरेंस रहनी चाहिए। और यार इसमें मैंने आपको बताया था कि artificial intelligence and machine learning और artificial intelligence and data science ये न्यू ब्रांचेज हैं। तो ये नहीं है कि इसकी प्लेसमेंट अभी हमें ये भी नहीं पता कि चार साल बाद इसकी प्लेसमेंट क्या होगी, ये फर्स्ट बैच होगा, तो आप इनको उस हिसाब से प्रेफर करना। तो एक और बार मैं आपको बता देता हूँ कि क्या हमारी चॉइसेस रहनी चाहिए। सबसे ऊपर हम डालेंगे यू एस आई सी टी को, फिर उसके बाद MAIT को, फिर MSIT को, फिर उसके बाद भगवान परशुराम को, फिर भारतीय विद्यापीठ को, फिर गुरु तेग बहादुर को, फिर उसके बाद एच एम आर जो दिल्ली के आउटस्कर्ट्स में रहते हैं वो एच एम आर को डालें, और नहीं तो ना डालें बाकी जो सेंट्रल और नॉर्थ दिल्ली या साउथ दिल्ली में रहते हैं। तो और उससे सॉरी और एच एम आर से ऊपर आप अखिलेश दास गुप्ता को प्रेफर कर सकते हो। और यार जो नोएडा के आसपास रहते हैं वो Delhi technical campus, GEMS, Trinity, greater Noida को आप ऊपर प्रेफर करना। उसके बाद यार देखो कंप्यू यहाँ पे G N I T computer science के बाद मैंने महाराजा अग्रसेन की इलेक्ट्रॉनिक्स रखी है, बट ये सबकी अपनी पर्सनल चॉइस है। तो जिसको सिर्फ कंप्यूटर साइंस ब्रांच ही चाहिए ये उनके लिए है। और उसके बाद लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा कि इसको महाराजा अग्रसेन के सी एस ई को आप अखिलेश दास गुप्ता के I T के बाद आप प्रेफर कर सकते हो। और सिमिलरली आप गुरु तेग बहादुर के भी इसी को अखिलेश दास गुप्ता के IT के बाद आप प्रेफर करना। उसके बाद आप university school of automation and robotics को प्रेफर कर, करना artificial intelligence and machine learning के हिसाब से। तो यार ये चॉइसेस हैं, और अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मेरे से पूछ लेना कमेंट बॉक्स में। तो एक इसको मैं पीडीएफ को सेव कर लेता हूँ, ठीक है। और ये पीडीएफ जो है मैं अटैच कर दूँगा। तो ये हमने पीडीएफ सेव कर लिया है। और अब तो ये देखो आप यहाँ को यहाँ पे दिख रहा होगा कि टोटल 92 चॉइसेस में से मैंने 45 फिल किया है, 47 अभी भी अनफिल्ड है। ये मैंने इसलिए किया क्योंकि जो मेरा फ्रेंड है उसको बाकी चॉइसेस नहीं चाहिए, तो उसको जैसे मैकेनिकल और ये सब ब्रांचेस उसको ipu में नहीं लेने हैं, तो ये उसके लिए है। बट अगर आपको इसके रिगार्डिंग भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो मैं आप एक नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तो ठीक है यार, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक कर देना वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.